Two balls are dropped to the ground from different heights. One ball is dropped two second after the other. दो बॉल हैं जिनको ड्रॉप किया गया है ग्राउंड पे अलग अलग हाइट से किया गया है, और जो पहली वाली जो बॉल है वो ड्रॉप की गई है टू सेकेंड आफ्टर, मतलब दो सेकेंड बाद किया गया उसके, but they strike but they both strike the ground at the same time. लेकिन वो दोनों जब स्ट्राइक किया उन्होंने ग्राउंड पे, वो सेम टाइम पे किया था। If the first ball takes five second to reach the ground then the difference in initial heights. देखो क्वेश्चन पढ़ के समझ में आ गया होगा कि हाइट वाला फॉर्मूला लगेगा, क्योंकि हमें वही निकालना है, डिफरेंस निकालना है, ठीक है, वो तो ठीक है, लेकिन यहाँ पे हम टाइम क्या रखेंगे, क्योंकि जो बॉडीज है वो नीचे गिर रही है, वेलोसिटी की स्पीड आपको दी नहीं है यहाँ पे, और यहाँ पे टाइम गिवन है, सिर्फ एक फाइव सेकेंड है और एक टू सेकेंड है। यहाँ पे जो टाइम है ना, एक फाइव सेकेंड है, लेकिन जो दूसरा वाले वो टू सेकेंड नहीं है। टू सेकेंड क्या था कि वो पहले वाले के दो सेकेंड बाद गिर रही है। इसका मतलब क्या है, पहले वो पाँच सेकंड पे गिरी थी, उसके दो सेकंड उसमें से कम करो, यानी कि तीन सेकंड बाद गिर रही है। तो जो हाइट होगी उनका डिफरेंस निकालेंगे जब हम, हाफ जी का करा nine point eight T five square, उसके दो सेकंड के बाद पाँच में से दो जाएंगे तो तीन बचेंगे ना, तो ये हुआ फोर पॉइंट नाइन, इससे कट किया, ये हुआ twenty five minus nine, four point nine और मल्टीप्लाई सिक्सटीन। जब हम इसको मल्टीप्लाई करेंगे तो एक नियरली वैल्यू आएगी एटी के, लेकिन जब आप यहाँ पे नाइन पॉइंट एट की जगह टेन प्लस टेन रखते हो value, twenty five minus nine five और ये सिक्सटीन, तो यहाँ पे ये एट्टी ही आएगी। सो कोई बात नहीं होती, मतलब अगर आप four point sorry nine point eight रखो या टेन रखो, नाइन पॉइंट एट रखोगे तो नियरली आएगी, वो सेवेंटी एट या नाइन के उसमें जाएगी, और जब टेन रखोगे तो एट्टी आ जाएगी।